हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके सामने वीडियो लेके आए हैं best tyre for Tata Nano. काफ़ी क्वेश्चंस मेरे हर वीडियोस के ऊपर आता है कि सर टाटा नैनो में कौन सा TYRE डाला जाए। देखिए दोस्तों, टाटा नैनो के अंदर कोई बहुत बड़ी आपके पास क्या कहते हैं चॉइसेस अवेलेबल नहीं है। सबसे बड़ी टाटा नैनो में प्रॉब्लम है कि फ्रंट व्हील्स के अंदर अलग TYRE साइज़ लगता है और जो पीछे वाले TYRE हैं उनमें अलग TYRE साइज़ लगता है। चलिए वो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन जो दोनों TYRE साइज़ लगते हैं आगे और पीछे, that do not fit in many cars. ज़्यादा गाड़ियों के अंदर वो TYRE नहीं लग, ज़्यादा क्या शायद ही किसी रेयरली किसी कार में लगते हो, अदरवाइज़ वो TYRE साइज़ नहीं लगता है। तो सबसे पहली बात, TYRE साइज़ क्या है? आगे लगता है one thirty five seventy R twelve, एक सौ पैंतीस सत्तर आर बारह, एंड रेयर व्हील्स के अंदर one fifty five sixty five R twelve, एक सौ पचपन पैंसठ आर बारह। इसके अंदर आपके पास TYRE थोड़ा ट्वीक करने के ऑप्शन भी नहीं है कि नियरेस्ट TYRE साइज़ आते हैं one forty five seventy R twelve जो मारुति एट हंड्रेड में, और one forty five eighty R twelve जो ऑल्टो में लगता है। तो इनको भी आप आगे पीछे नहीं लगा सकते हैं क्योंकि इनकी फिटिंग सही नहीं आती है। तो कौन सी कंपनी के अंदर आप जा सकते हैं, कौन सा TYRE अच्छा रहेगा? देखिए दोस्तों, सबसे बेस्ट चॉइस इसके अंदर रहेगी आपके पास सी एट। सी एट के अंदर बेनिफिट क्या है कि अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी है, आपके टाउन के अंदर ये TYRE साइज़ मिल जाना चाहिए, अदरवाइज़ जो भी सी एट डीलर्स हैं वो ये TYRE आपको मंगवा सकते हैं, तो अवेलेबिलिटी की प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेकंड कंपनी रहेगी इसके अंदर M R F. M R F के अंदर भी आपको TYRE साइज़ मिल जाएगा, तो वहाँ भी आप लोग जिस भी शहर के अंदर हो आपको ये TYRE अवेलेबल हो जाएगा। अब इसके अंदर कौन सा TYRE अच्छा रहेगा? देखिए दोस्तों, नैनो कोई बहुत हाई स्पीड कार या फिर ज़्यादा स्टेबिलिटी या ब्रेकिंग ज़्यादातर लोगों पे रिक्वायरमेंट नहीं है किसी की, उनको बस कार ड्राइव करनी है और अपने डेली यूज़ के लिए रहती है। तो दोनों कंपनी काफ़ी अच्छी हैं। सी एट के अंदर एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको मिल जाएगा कि आपको कट या ब्लास्ट या कोई भी रोड के हैजर्ड से अगर TYRE ख़राब हो जाए तो उसकी वारंटी मिल जाएगी, और एम आर एफ के अंदर सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट्स मिलेगा। तो दोस्तों ये बात हुई आपके टाटा नैनो की। आगे के TYRE साइज़ अलग है, पीछे के अलग हैं, दोनों सी एट और एम आर एफ के अंदर अवेलेबल हो जाएंगे। इसके अलावा कुछ और कंपनीज में भी आते हैं, आप चाहें तो उनमें भी एक बार ट्राई कर सकते हैं, लेकिन जो हमारी रिकमेंडेशन होगी that will be CEAT and M R F. Thank you friends. इसके अलावा आपके कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन के अंदर आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.